हमास के कमांडर याया सिन्वार ने इसरेल को फिर से डरा दिया है सिन्वार ने इसरेल की भाशा में ऐसी बात कह दी की बिनियामिन नेतनियाहू बहुत टेंशन में है दरसल बंदकों की रहाई के बाद अब कहा जा रहा है कि हमास ने इसरेल के सिर्फ 60 बंधक ही नहीं छोड़े बल्कि इसरेल को 60 बार हरा भी दिया है सीज फायर टूट गया जब युद्ध विराम बढ़ाने पर हमास और इसरेल राजी हुए तो घाजा में तैनाथ इसरेली सेना के टैंक और तोपों ने बंबारी कर दे शेख रद्वान इलाके में धमाके हुए और देह्शत पैल गए कि युद्ध फिर शुरू हो चुका है जिसमें बच्चे होंगे, महिलाएं होंगी, बुजर्ग भी होंगे क्योंकि नेतन्याहु तो पहले ही कह चुके हैं कि जब तक हमास बाकी है, युद्ध बाकी है और घाजा की तबाही जारी रहेगी यानि सीज फायर की उम्रे ज्यादा नहीं है और अब शेक रद्वान में हुए हमलों ने बता दिया कि सीज फायर तूट गया है युद्ध फिर शुरू होगा और हमास इस बार बिलकुल नहीं बचेगा लेकिन हमास को इसका डर नहीं, हमास के कमांडर को इसके फिक्र नहीं क्योंकि इसरेल की मीडिया में जो खबरें चाही है उसने यायास सिन्वार का खौफ एक बार फिर पूरे इसरेल में फैला दिया है क्योंकि याया सेनवार को लेकर जो खबर आई है वो वाकई बहुत चौंकाने वाली है ये खबर सुरंग से आई है जहां हमास पूरी तरह एक्टिब है ये खबर हमास के बंधकों ने बताई है वो बंधक जिनको हमास ने रिहा किया है और ये खबर नेतन्याहू के लिए बहुत बड़ा सिर्दर्ट बन चुकी है हमास के कबजे से रिहा हुए एक बंधक ने बता है कि जब घाजा में वो एक सुरंग में कैद करके रखे गए थे तब एक दिन अचानक सुरंग का दर्वाजा खुला और उनके सामने एक व्यक्ति था जो याया सिन्वार बताया जा रहा है वो व्यक्ति इसरेल में बोली जाने वाली हेब्रो भाशा में बात करने लगा और उसने कहा कि तुम सब यहां हमास के कबजे में मैफूज हो तुम लोगों को डरने के कोई जरूरत नहीं तुमें कोई नुक्सान नहीं होने दिया जाएगा उसकी हेब्रो भाशा बोलने का लखा बलकुल एक इसरेली व्यक्ति की तरह था शुरू में उने लगा कि इसरेल का कोई शक्स उन से बात कर रहा है लगन तर ऐसा स्वा कि ये हमास का कमांदर याया सन्वार ही है तुमना हצाली अवड़त बेमलो रुट्समा इख यासन्वार मित्खब बुंकिर शेलो वनुतन लफगदे शेलो अटरोरिस्तिम लाट बश्टच अचलेनो हम फगदीम अलखीम बरोश अकुछ मोविलीम कदीमा मवीम लेसिगीम वमनीगीम अता कुछोत याया सन्वार अब इसरेल के सिर पर चड़ गया है इसमें कोई शक नहीं कि घाजा की गलियों में जो युद्ध अब तक हुआ है उस पर याया सन्वार की चाप पड़ी हुई है हमास का एक-एक हमला याया सन्वार की सरपरस्ती में हो रहा है ये बात इसरेल की फौज बहुत अच्छी तरह जानती है नेतन याहू ने घाजा पहुँचकर पहले ही बता दिया है कि चाहे सीजफ फायर रहेगा या फिर नहीं इसका हमास को खत्म करने के उनके एज़ेंडे पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वो पहले ही बता चुके हैं कि एजरेल पर हमला करने वालों को वो चुन-चुन कर मारेंगे हमास को जड़ से खत्म कर देंगे कर था कर दो Work एज़ अधी है יש לנו שלושה יעדים במלחמה הזאת, לחסל את חמאס, להחזיר את כל חטופנו ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות איום למדינת ישראל. ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים כאן, שאומרים לי את אותם הדברים ואני חוזר ואומר את זה לכם, אזרחי ישראל. אנחנו ממשיכים עד הסוף, עד הניצחון. שום דבר לא יעצור אותנו. यानि हमास का पक्का इलाज होगा. हमास को पूरी तरह खत्म कर दिया जाएगा. इसकी 100% वाली गारंटी नेतन्याहू बार बार दे रहे हैं. घाजा में सीस फायर करके इसरेल को वक्त मिला, उसकी सेना को वक्त मिला, हमास को भी वक्त मिला, दोनों तरफ अपनी ताकत को फिर से जोटाने का काम हुआ होगा, ताकि युद्ध के अगले चरण को और खतरनात बनाया जाए. लेकिन इन सबके बीट सबसे बड़ा चैलेंज याया सिन्वार बन चुका है. याया सिन्वार जब तक जिन्दा है, नेतन्याहू जीत का दावा नहीं कर सकते हैं. नेतन्याहू को जब से पता चला है कि याया सिन्वार सुरंगों में घूम रहा है, और बंदकों से मुलागात करके उनसे सीधे बात कर रहा है, तब से नेतन्याहू के बेचैनी बढ़ गई है, इसका मतलब साफ है कि याया सिन्वार जिन्दा है, याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है, याया सिन्वार बता रहा है कि इसरेल का एक एक बंधक उसके रहमो करम पर जिन्दा है यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है याया सिन्वार के ओर्डर पर हमास कुछ भी कर गुजरने को तयार है सिन्वार की बहुत ही खास स्ट्रेटजी है जिसके आगे अभी तक इस्रेल नाकाम ही साबित हुआ है साथ अक्टूबर को हुए हमले के बाद हमास के खिलाफ जंग में इस्रेल के दो मकसद थे पहला हमास के पास से करीब ढाई सो बंदकों को आजाद कराना जिसके लिए इस्रेल को सीज़ फायर करना पड़ा यानि उसका युद्ध और बंबारी काम नहीं आए वो फेल हो गया दूसरा मकसद इस्रेल हमास को जड़ से खत्म करना चाहता है लेकिन अभी तक इसमें भी इस्रेल फेल ही साबित हुआ है יש היום הסכמה לאומית בכל מדינת ישראל שאנחנו חייבים להילחם ולנצח בגלל מה שקרה בשביל העתיד שלנו וגם בשביל העתיד של העולם החופשי המאס ואייסיס זה אותו דבר ואיך יעשה נוער זה עושה מה בין לדן החדש इसमें कोई शक नहीं कि याया से नवार ही 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले का mastermind है उसी ने साजिश रजी उसी ने target चुना और अब वही गाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है घाजा की गलियों में जो युद्ध हुआ है या हो रहा है उसने इस्रेयल को भी बड़े जटके दिये हैं लेकिन नितन्याहू अपने फैसले पर कायम है बंदकों को छोड़ाने वाले सीज फायर के बाद वो हमास पर दस गुना तेज हमला करेगा फिर हमास के पास ना बचने का रास्ता होगा ना भागने का घाजा की गलियों में युद्ध के दोरान हमास ने भी बड़े बड़े दावे किये हैं हमास का दावा है कि उसने इसरेल के 180 टैंक और वक्तरबंद गाड़ियों को हमले में पूर दिया है घाजा से लगतार ऐसी तजवीरे आई हैं जिसमें इसरेली टैंक पर घात लगा कर हमले किये गए इसरेल ने खुद माना है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन में उसके 70 से ज़ादा सैनिक मारे जा चुके हैं 200 से ज़ादा सैनिक जख्मी हुए हैं लहाजा हमास के खिलाब जो ताकत इसरेल को माना जाता है उसके मताबिक नतीजे तो इसरेल को भी नहीं मिले हैं हलाकि नेतन्याहू के सामने अपनी चवी को बनाए रखना बड़ा चैलेंज बन चुका है और घाजा पहुँचकर उनकी पहली कोशिश इसी तरफ नज़र आती है सीजफायर हमेशा के लिए नहीं हुआ है और आगे के लड़ाई जैसी भी होगी उसे लेकर इसरेल के ओपर बंधकों वाला प्रेशर पहले के मुकाबले काफी कम होगा क्योंकि बहुत से बंधक खास कर बच्चों और महिलाओं को हमास आजाद कर चुका है इसलिए इसरेल का पूरा फोकस अब हमास को खत्म करने पर है